हेलो जय हिंद student, welcome back to your own channel sir Tarun Rupani, exclusive channel for icse board students. आज बारी है treasurechest से the girl who can. ये एक फीमेल ट्रापार्टाइट फैमिली स्टोरी है, एक ऐसी स्टोरी जो आपको कहीं लगेगा कि इंडियन कस्टम्स, इंडियन ट्रेडिशंस से बिलोंग करती है। एक्चुअली में ये हर लड़की की कहानी है जिसको घर में रोका गया है, जिसको कई सारे बंधनों में बांधा गया है, और ये कहानी आपको इंस्पायर करेगी गर्ल का fight for her rightful place in the society. सच कह रहा हूं, बहुत ही इंस्पिरेशनल स्टोरी है, तो पूरी स्टोरी को ध्यान से सुनिएगा। The girl who can. तो ये एक छोटी लड़की, सात साल की लड़की की कहानी है जिसका नाम है अजोआ। ये एक छोटे से गांव, घाना नाम के देश के छोटे से गांव हसौटजी में रहती है, जो कि एक बहुत ही फर्टाइल प्लेस है। एक ऐसी प्लेस जहां प-, जब पूरे घाना में जब सूखा पड़ जाता है, पर यहां पर हरियाली हर वक्त रहती है। ये अपनी दादी और अपनी मां के साथ रहती है। तो कहानी तीन फीमेल कैरेक्टर्स की है। दादी एक ओल्ड लेडी है जिसको नाना के नाम से जाना जाता है, घर में नाना उसको बुलाती है। और कहानी में मां है जिसको मामी, हाँ मामी करके ये लड़की बुलाती है, और खुद ये लड़की जिसको हम अडजुआ कह रहे हैं, पूरी कहानी अडजुआ नरेट कर रही है, जो कि एक सात साल की छोटी सी बच्ची है। तो इस कहानी में आपको तीन जनरेशन का स्ट्रगल दिखाई देगा। एक दादी है जो पुराने रीति रिवाज को फॉलो करती है, ओल्ड कस्टम्स ट्रेडिशन में बिलीव करती है, मानती है कि लड़कियों को एक चाइल्ड बियरर के रूप में, एक कह सकते हैं बच्चा जो जन्म देने वाली है उस रूप में देखती है, गर्ल्स को इस रूप में देखती है। और वो सोचती है गर्ल्स का ट्रेडिशनल रोल है कि वो परिवार संभाले, स्कूल्स ना जाए, अपने फैमिली को बियर करे, चाइल्ड को नर्चर और रियर करे, यह सोचती है उसकी दादी। और उसकी मां है, वह दादी को अपोज भी नहीं कर पाती है, क्योंकि दादी एक अथॉरिटेरियन पर्सन है, उसकी ही घर में हुक्म चलता है, और दादी के आगे वो चुप हो जाती है या, या कभी-कभी मनी मन रो लेती है, दादी के सामने रो भी नहीं पाती है। और बच्ची अजुआ इतनी छोटी है कि वह अपनी पूरी बात भी नहीं समझा पाती है। तो कहानी में अजुआ कभी-कभी अपना खाना ना खाती, तब उसकी दादी उसे डांटती, कहती कि तुम जिंदगी में और भी प्रॉब्लम्स को फेस करने वाली हो, तो इसीलिए जल्दी से क्या करो, फूड फिनिश कर दो। मतलब छोटी-छोटी बातों पर उसको दादी से कभी-कभी डांट पड़ती है। याद रखिएगा, वो अपनी दादी और मां, मामी जिसे बोलती है, दोनों को बहुत प्यार करती है। इसकी मां का नाम अजोआ को लगता है कि सिर्फ यही प्रॉब्लम नहीं है, प्रॉब्लम और बहुत सारी है, और बहुत सारी प्रॉब्लम्स जिंदगी के अलग-अलग स्टेजेस में उनको फेस करनी है एज अ वुमेन। वो कहती है कि उसकी प्रॉब्लम यह भी है कि वो अपनी पूरी विचार सबके सामने नहीं रख पाती है। कभी-कभी वो कुछ बोलना चाहती है पर वो अपनी बात को समझा नहीं पाती है, और बहुत मुश्किल से कोई उसे बड़ा मिलता है, कोई एल्डरली पर्सन मिलता है जो उसकी बात सुनता है। और जब वो उनको सुनाती है, जैसे वो अपनी दादी को, जिसको वो नाना कहती है, जब उसे अपनी कोई बात सुनाती है तो नाना उसकी बात को सुनने के बाद दो में से एक रिएक्शन देती है, या तो वो बहुत हंसती है और इतना हंसती है, इतना हंसती है, इतना हंसती है कि हंसते हंसते आंख से उसके आंसू निकल आते हैं, दादी के आंख से आंसू निकल आते हैं हंसते हंसते। और, और यहां पे बात खत्म नहीं होती है, दादी यही बात किसी दूसरी एल्डरली वुमेन के साथ शेयर कर लेती है और वो वुमेन भी हंसते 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 तब तक हंसते रहती हैं जब तक आंख से क्या निकल आए, आंसू न निकल आए। ये प्रोसेस कभी-कभी तीसरी, चौथी और पांचवी वुमेन तक भी कैरी ऑन होता है। तो या तो एजोआ की बात को सुनकर के दादी हंसती है और या तो उसको डांट लगा देती है और कहती है नेवर नेवर रिपीट it, इस बात को कभी किसी के आगे रिपीट मत करना। अब ये छोटी सी बच्ची है, सात साल की लड़की है, उसे क्या मालूम क्या बड़ों के सामने बोलना है क्या नहीं बोलना है। तो हर बात उसको रोका टोका जाता, जैसा कि गर्ल चाइल्ड के साथ होता है, उसे कई चीजों को कहने से नहीं दिया जाता है, उसके मन में ही उसके विचार रह जाते हैं। तो इस तरीके से ये, ये, ये एजोआ की प्रॉब्लम है। उसे महसूस होता है कि दादी उसकी बहुत अच्छी है, वो अपनी दादी को बहुत प्यार करती है, मां को बहुत प्यार करती है, बट दादी का एक ही कंप्लेन है, दादी की एक ही शिकायत है। दादी खुश इस बात से है कि वह उसके घर की पहली लड़की है, अजोआ घर की पहली बॉर्न फीमेल चाइल्ड है, इस बात पे तो दादी खुश है, बट दुख इस बात का है कि एजोआ के पैर पतले हैं और लंबे हैं, too long for a woman. उसका मानना है, दादी का मानना है, ये पैर बहुत पतले हैं, स्पिंडल शेप्ड पैर हैं, जैसे कांती होती है ना जिसमें तागा लपेटते हैं वैसा स्पिंडल होता है, तो स्पिंडल शेप्ड इसके पैर हैं जो कि टू थिन है और इतने स्ट्रांग नहीं है, इतने मजबूत नहीं है, इतने उसमें मसल्स नहीं है, काफ मसल उसे कहते हैं, जो पैरों में मसल होती है उसे काफ मसल कहते हैं, इतनी स्ट्रांग नहीं है जिसकी वजह से वो एक स्ट्रांग हिप को सपोर्ट कर पाए। और जब बॉडी में गर्ल के स्ट्रांग हिप नहीं होगा तो वो बेबी को प्रॉपर बेयर नहीं कर पाएगी। तो यहां पर दादी इसीलिए नाराज होती है और इस बात के लिए कई बार घर में इसी बात पर झगड़ा चलता है, इसी बात पर बहस चलती है कि अजोआ के पैर बहुत पतले हैं, अजोआ के पैर बहुत लंबे हैं, जो एक वुमेन के जैसे नहीं लगते हैं। इसी बात पर दादी को हमेशा दुख होता है, मां को नहीं होता है। ध्यान दीजिएगा, मां, मां ऐसा कभी नहीं कहती है, मां तो दादी के खिलाफ भी रहती है, पर वो दादी का विरोध नहीं कर पाती है, दादी के सामने वो उनकी चलती नहीं है, क्योंकि दादी की तेज आवाज के आगे मां की आवाज दब जाती है, क्योंकि दादी अपने तेज आवाज से मां को डरा देती है और मां सिर्फ सहम जाती है और अंदर ही अंदर रोती है। अजोआ अपनी मां की इस, इस दर्द को महसूस कर पाती है, पर वो भी छोटी बच्ची है, वो भी कुछ नहीं कर पाती है। दादी हर वक्त पैरों के लिए उसकी मां को कोसती और मां को कहती कि तुमने एक ऐसे आदमी से शादी कर ली जिद करके जिसकी वजह से तुम्हें यह लड़की पैदा हुई। तो एजोआ के लिए, एजोआ के खासकर पैरों के लिए दादी बहुत नाराज रहती है। उसे लगता है कि ये सही पैर नहीं है या वह पैर नहीं है जो एक फीमेल के पास होने चाहिए। और मां, मां जो है, जिसको मामी बोलती है, वो मां जो है हर वक्त अपनी बेटी का सपोर्ट करती है। वह कहती है कि सोचिए घर में एक बेटी जिसके पैर हैं वैसे पैदा हुई है, सोचिए उन बच्चों को जो अपंग पैदा होते हैं, जिनके पैर डिफॉर्म्ड होते हैं। तब दादी यही समझाती है कि वो तो कुछ नेचर का, वो तो कुछ गॉड का मकसद है कि गॉड कुछ को ऐसा कर देता है, बट वो बहुत रेयर फिनोमिना है। पर पैर होना चाहिए तो ऐसे पैर होने चाहिए ताकि चाइल्ड एक, एक वुमेन बनकर एक चाइल्ड नर्चरर या रेयरर बन पाए, मतलब एक स्त्री बन पाए और एक चाइल्ड पैदा करने वाली एक लेडी बन पाए। पैर ऐसे होने चाहिए।
तो घर में इस बात पे कांस्टेंट झगड़ा चलता है। वो चाहती है, अर्जुआ सात साल की है, वो चाहती है कि दादी को समझाए, मम्मी को समझाए कि मेरे पैरों की चिंता मत करिए, मेरे लेग्स ठीक हैं, बट मैंने कहा ना वो अपने विचार रख नहीं पाती है क्योंकि दादी का डोमिनेटिंग नेचर है। अब ये घर में चल ही रहा होता है, एडजोआ दुखी रहती है, उसके मन में आता है कि जो वुमेन्स बेबी बॉर्न करती हैं तो उनके पैर मुझे देखना है। अब अब वो चाहती है उनके नेकेड पैर को देखना कि आखिर वो पैर दिखते कैसे हैं। इसके लिए बहुत प्रयास करती है। वो जानना चाहती है कि जो एल्डर वुमेन्स हैं वो उनके पैर देखने के लिए, उनके नेकेड पैर देखने के लिए कोशिश करती है, पर आपको पता ही है वुमेन्स एक ऐसा लॉन्ग रैप क्लोथ पहनती हैं कि पैर दिखाई नहीं देते हैं। इसके लिए उसके मन में आता है कि क्यों ना जो रिवर है जहां पे वुमेन्स जाके नहाने जाती है इवनिंग में, मैं वहां चले जाऊं देखने के लिए, पर इसको परमिशन नहीं होती है ना, इसको अलाउड नहीं होता है क्योंकि बहुत छोटी बच्ची है। तो अगर कभी कभी ये जाती भी है तो अपनी मां और दादी के साथ जाती है रिवर बैंक्स में, वो भी शैलो एंड में जहां पर मतलब कम गहरा है, और वहां पर वो और गर्ल चाइल्ड जो भी होती हैं जो इसके एज की होती है, पर इसको अपनी दादी और मां के लेग्स तो ये देखने तो मिलते हैं, पर वो लेग्स उनको समझ में आते हैं, ये तो वो लेग्स हैं जो बेबी बॉर्न कर सकते हैं। उसके अलावा कोई और एल्डर वुमेन्स के लेग वो देख नहीं पाती है। घर के पीछे भी इनके हट है जहां पे बाथ हाउस बना हुआ है, इनकी झोपड़ी के पीछे एक छोटा सा बाथ हाउस बना हुआ है क्योंकि इनको रिवर जाना ज्यादा अलाउड नहीं है। तो वो बाथ हाउस में अपनी जैसी यंग गर्ल्स को जो इसके एज की है उनका पैर देखती और सोचती है कि अरे इनके लेग्स में तो कोई डिफरेंस ही नहीं है, मतलब ये अप्रूव्ड काइंड ऑफ लेग्स कैसे होते हैं, वो पैर कैसे होते हैं जो चाइल्ड बर्थ में मदद करते हैं। ये ये देखती है सारे पैर तो एक जैसे दिखते हैं, ये डिफरेंशिएट नहीं कर पाती है, वो उनमें अंतर नहीं कर पाती है क्योंकि और सब गर्ल्स के पैर उसी के जैसे पतले दुबले होते हैं। हालांकि एक कहानी में यह भी है कि अब ये जो स्कूल जाना पसंद करती है, एजोआ को स्कूल जाना अच्छा लगता है, जबकि और जो बॉयज गर्ल्स है, एल्डर बॉयज गर्ल्स है, इन्हें दूर, इनके गांव से दूर पांच किलोमीटर दूर स्कूल है, वहां जाने में दिक्कत होती है। जबकि एजोआ के लिए ये पांच किलोमीटर चल के जाना कोई बड़े इशू नहीं है, उसे walk walking to the school enjoy लगता है, स्कूल उसके लिए नाइस प्लेस है। जबकि दादी सोचती है कि स्कूल में जाना लड़कियों के लिए, एजोआ के लिए वेस्ट ऑफ टाइम है। पर मां, यस, जिसको वो मामी कहती है, मामी हमेशा सपोर्ट करती है। मां कहती है कि मैं ना पढ़ पाई, मैं एक तरह के अंधकार में कैद हो गई, पढ़ाई ना करना मतलब एक तरह से अंधकार में कैद हो जाना। मैं चाहती हूं कि मेरी बेटी अजवा पढ़े। वह अपनी बेटी के लिए सपोर्ट करती है, यहां वो उसका पक्ष लेती है, कहती है कि मेरी बेटी पढ़ लेगी, लिख लेगी तो वो अपना नाम भी ले पाएगी, वो अपना नाम लिख पाएगी, पढ़ पाएगी, और तो और वह कुछ कैलकुलेशंस भी कर पाएगी। इसीलिए वो चाहती है कि एडजोआ पढ़े। तो इस तरह से मां हर वक्त एडजोआ के सपोर्ट में को, को साया बन करके अपनी बेटी का सपोर्ट करती है, और दादी हर चीज में विरोध करती है। स्कूल में एडजोआ एक अच्छी रनर है, एक अच्छी एथलीट है, और स्कूल के जब इवेंट्स होते हैं तो एथलीट इवेंट्स में वो अक्सर फर्स्ट आती है, रेसेस में, एथलीट इवेंट्स में हमेशा जीत जाती है। पर घर में आके घर में आके कभी वो नहीं बताती है कि मैंने रेस जीती है।
घर में नहीं बताती है क्योंकि उसे लगता है कि क्या फायदा है बता करके घर में, क्योंकि इस बारे में तो कभी चर्चा ही नहीं होती है पॉजिटिव चीजों के बारे में, तो वो घर में कभी बताती नहीं है। पर एक दिन डिस्ट्रिक्ट एथलीट वीक स्टैब्लिश करने के लिए, मतलब डिस्ट्रिक्ट एथलीट वीक मनाया जा रहा है जहां पर सारे गांव के बच्चे जो स्कूल से सेलेक्ट हुए हैं अब वो शहर जाएंगे इस इवेंट के लिए। तो ये एक बहुत बड़ा इवेंट था, इसमें एडजोवा सेलेक्ट हो जाती है। एडजोवा आकर के अपने घर में बताती है, इसकी दादी सुनती है पर उसे यकीन नहीं होता है। वो कंफर्म करने के लिए स्कूल जाती है और जब स्कूल में ये पक्का हो जाता है, कंफर्म हो जाता है कि हाँ एडजोवा एक बहुत ही अच्छी एथलीट है, एक बहुत ही अच्छी रनर है, दादी बहुत खुश होती है। घर का माहौल एकदम चेंज होता है। मां मां इस समय भी अपनी बेटी का सपोर्ट करती है, वो और भी कुछ बताना चाहती है दादी को जो दादी को ना पता हो, बट मां को जानते हैं दादी हमेशा कंट्रोल कर लेती है, दादी के आगे मां की नहीं चलती है, तो मामी हमेशा चुप रह जाती है, अपनी विचार वो भी मन में रख लेती है। दादी इतनी खुश है, दादी इतनी खुश है कि अब वो बदल जाएगी, अब वो, वो वाली दादी नहीं जो पहले बहुत सख्त हुआ करती थी। अब दादी खुद दादी खुद इसके कपड़े धोएगी, एडजोवा के कपड़े धोएगी, और धोएगी भी नहीं, साथ में प्रेस भी करेगी। और आयरन अगर घर पे नहीं है, जो पहले जमाने में आयरन चलता था जिसको स्त्री कहते हैं, वो वो एक नेबर से बोरो करके आएगी, मिस्टर कैंसल से बोरो करके आएगी। मिस्टर कैंसल है, उनके एक नेबर हैं, उनसे वो बोरो करके लाती है एक चारकोल का प्रेस, सिगड़ी का टाइप का होता है, कोयले टाइप का होता है, उससे जला के प्रेस चलता था, पहले जमाने में चलते थे वो स्टीम से, मतलब लोहे के बड़े बड़े प्रेस होते थे। तो वो प्रेस करती रहती है इसके यूनिफॉर्म को, एडजोवा के। इतनी खुश है दादी कि वो खुद प्रेस करती रहती है, आयरन करती रहती है, करती रहती है, तब तक करती रहती है जब तक एडजोवा चिल्ला ना देती है, अरे बस कर दादी, हो गया प्रेस मेरा यूनिफॉर्म। अब सोच लीजिए दादी कितनी खुश है इस समय, कितना एक्साइटमेंट है घर में। अब ये जब यूनिफॉर्म पहन के जाती है तो खूब खुशी से चलती है, क्योंकि यूनिफॉर्म एक तो दादी ने खुद धोया है और खुद आयरन किया है। और दादी की, ओहो, दादी की तो बात ही मत पूछो, दादी तो खुद बेटी की तरह, अपनी पोती की तरह, एडजोवा की तरह खुद तैयार होकर जाती है। वह जब डिस्ट्रिक्ट एथलीट वीक चल रहा होता है तो दादी खुद बच्चों के पीछे रहती है, स्कूल के बच्चे आगे आगे और वो उनके पीछे पीछे। एक पुरानी कपड़े को अपने, दादी अपने पुराने कपड़े को अच्छे से स्टार्च कर दी, नहीं लगते मार लगा देना कपड़े को, जिससे कपड़ा बहुत स्टिफ सा हो जाता है, टाइट सा हो जाता है। और दादी जब चलती है ना तो कपड़े से क्रीकिंग की आवाज आती है, हाँ, कपड़े से क्रीकिंग की आवाज आती है दादी के पासिंग बाय करने से। और दादी को बहुत गर्व महसूस होता है अपनी पोती को आगे चलता हुआ देख और बच्चों के आगे। और दादी भी ऐसे चलती है जिससे मानो कहीं जा रही है, और वो अपनी दिशा में बच्चों के पीछे पीछे चलती है। वो हर इवेंट में जाती है। और जब डिस्ट्रिक्ट एथलीट चल रहा होता है वहां पे हर रेस में, हर रेस में एडजोवा टॉप, एडजोवा फर्स्ट। और फाइनली एडजोवा को डिस्ट्रिक्ट डिस्ट्रिक्ट की पूरी ट्रॉफी, डिस्ट्रिक्ट का बेस्ट एथलीट मिलता है जूनियर कैटेगरी में। इस तरीके से एडजोवा एडजोवा एक बहुत बड़ा मेडल, एक बहुत बड़ा कप जीत जाती है। यह कप कप देख करके, कप पा करके दादी तो एकदम सातवें आसमान पे है, बहुत खुश है दादी। इतनी खुश है कि कप को अपनी पीठ में रख लेती है, अपने पीठ पे रख लेती है, जैसे नहीं छोटे बच्चों को पीठ पे उठा लेती है औरतें, अपने पीठ पे रख लेती है क्योंकि बूढ़ी औरत है, अपने पीठ में रख करके चलती है और उसे घर तक ले आती है उस कप को, जैसे मानो कप दादी ने जीता हो। और कप घर में ला करके इसकी मां को दिखाती है। मां आज भी उतनी खुश है, उतनी ही सरप्राइज है, पर मां मां के अंदर खामोशी है, मां शांत रहती है, खुश बहुत है पर मां शांत है, और दादी स्कूल वालों को यह कप लौटा देती है। तो इस तरह से दादी अब बदल चुकी है, दादी एकदम बदल चुकी है। दादी अब कह सकते हैं एडजोवा को सपोर्ट करती है, एडजोवा को पास बुलाती है, उसे गर्व महसूस होता है एडजोवा पे, वह उसे गले लगाती है और गले लगा करके उसने अपने लैप पर, लैप जानते हैं क्या होता है, अपनी गोद में, हाँ दादी एडजोवा को अपनी लैप में ले लेती है और वहां पर धीरे से आवाज में, हाँ कुछ रोने की आवाज होती है, दादी रोते हुए भाव में कहती है, उसे दुख होता है, वह एडजोवा के पैरों को देखती रहती है और देखती रहती है, पर वो ऐसा बिहेव करती है जैसे मानो कि वह एडजोवा का पैर देख नहीं रही है, क्योंकि उसे यकीन नहीं होता ये वही लड़की है, ये वही पैर है, ये वही पैर हैं एडजोवा के जो उसे लगता था कि बेबी बॉर्न करने में मुसीबत पैदा करेंगे या ये मेरी जो एडजोवा है आगे जाके बेबी बॉर्न नहीं कर पाएगी। बट आज उसे लगता है कि पैरों का काम कुछ और भी है, सिर्फ बेबी बॉर्न करना औरत का काम नहीं है, वह पैरों से और नई मंजिलें पा सकती है, नई ऊंचाइयों को छू सकती है। यह यकीन अब दादी को हो जाता है, इसीलिए वह माफी मांगती है, वो गिल्टी महसूस करती है, उसे लगता है कि इसके पैर भली फ्लैशी ना हो, इसके पैर भली थिन लीन हो, लॉन्ग हो, बट ये और बहुत सारे नए काम कर सकते हैं सिवाय चाइल्ड बर्थ के। तो इस यकीन के साथ दादी बहुत खुश होती है, घर में बहुत खुशी का माहौल रहता है और घर में सिर्फ कह सकते हैं कि एक इवेंट ने, इस एजोवा की एक एबिलिटी ने साबित कर दिया the girl who can, साबित कर दिया कि अगर समाज में कोई पुरानी रीति रिवाज है, पुरानी परंपराएं हैं, तो उनको तोड़ने का हिम्मत आपको करना पड़ेगा। यस my girl child, तुमको करना पड़ेगा। ऐसे बहुत लोग मिलेंगे जो आपके पांव खींचेंगे, आपकी जमीन आपकी तरफ से खींचना चाहेंगे, आपको गिराना चाहेंगे, पर मेरी गर्ल चाइल्ड्स को डरना नहीं है, हिम्मत रखनी है, हौसला रखना है और अपने उस ईश्वर पर विश्वास रखना है। यकीन जानिए आपकी मां आपके साथ है, आपका परिवार आपके साथ है, बस आपको हिम्मत नहीं हारनी है। यही इस कहानी का मैसेज है, the girl who can. So this brings to the end of the story. अगर आपके लाइफ में कोई एक इंस्पिरेशनल वुमेन है, कोई एक इंस्पिरेशनल गर्ल है, तो प्लीज जरूर उसका नाम कमेंट में लिखिएगा, क्योंकि सच माने तो लाइफ में आपको हमेशा कोई रोल मॉडल्स रखने चाहिए, कोई ऐसा जिसको आप फॉलो करना चाहें, कोई ऐसा जिसको आप अपने जीवन में अपनाना चाहें। यही एक जीवन का संदेश है। तो लिखिए, लिखिए एक गर्ल चाइल्ड का, लिखिए एक फीमेल का नाम जो आपकी लाइफ को बेटर बनाती है। वो आपकी मां हो सकती है, आपकी दादी तक हो सकती है, कोई आपकी बड़ी आंटी हो सकती है, कोई रिलेटिव हो सकता है, कोई स्पोर्ट्स पर्सन हो सकता है। लिखिए कमेंट बॉक्स में उसका नाम। Bye, God bless you, take care.